Hello friends, welcome to Himanshi's Food Corner. आज मैं आपको एक ऐसी मिठाई की रेसिपी बताऊंगी जिसके लिए आपको किसी ना किसी मावे की ना चाशनी की ज़रूरत होगी और बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही जल्दी से ये रेसिपी बन जाएगी या मिठाई बन जाएगी। तो चलिए करते हैं शुरुआत। इसके लिए मैंने एक कटोरी या एक कप मैदा वो बेसन लिया है। बेसन आप थोड़ा मोटा वाला लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। और मेज़रमेंट के लिए आप घर में कोई सा भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए, फिर उसे ही नाप के डालिए। और आधा कप मैंने सूजी ली है। सूजी जो मोटी वाली होती है ना, जो नॉर्मली सबके घर में होती है, वही से हम सूजी लेंगे। और मैंने एक कप नॉर्मल टेम्परेचर पे दूध ले लिया है, इसमें मलाई वलाई नहीं है, नॉर्मली जो घर में दूध होता है वही ले लिया है। अब हम सूजी को एक मिक्सर जार में डालेंगे और उसको हाँ थोड़ा बारीक कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं करेंगे, लेकिन हाँ थोड़े तो हम इसे जो घर में मोटी सूजी होती है उससे तो बारीक कर लेंगे। फिर हम इसे एक जार में निकाल लेंगे। फिर दोबारा उसी जार में हम आ, आधा कप शुगर लेंगे। शुगर कप मैंने जो सूजी और बेसन लिया है उसी कप से हम आधा कप शुगर लेंगे। और इसमें मैंने दो इलायची डाल दी है। इससे क्या होगा कि इलायची इसमें अच्छे से पिस भी जाएगी और जो मिठाई का टेस्ट है वो बहुत अच्छा बढ़ भी जाएगा। तो आपके पास है तो आप डालें, नहीं तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। और इस शुगर का हम बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे। अब हम कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर लो फ्लेम पे हम इसमें बेसन डालेंगे। बेसन को आप बहुत मतलब फुल फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे ना भूनें और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। इससे क्या होगा कि बेसन जलेगा भी नहीं और अच्छे से भुन भी जाएगा और इसका कलर भी चेंज नहीं होगा। तो पाँच मिनट के लिए हम बेसन को लगातार पलटे से चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। फिर जैसे ही पाँच मिनट हो जाएगी फिर हम इसमें जो सूजी थी उसको डालेंगे। सूजी को डालेंगे और सूजी को भी तीन या चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। लो फ्लेम पे ही भूनेंगे। ध्यान रहे कि गैस की फ्लेम लो ही रहे, नहीं तो कुछ जले ना और मतलब ज़्यादा ना भुन जाए, जिससे कलर भी चेंज नहीं होगा, अच्छे से भुन भी जाएंगे। फिर जैसे ही पाँच मिनट हो जाएगी तो हम इसमें दूध डालेंगे और दूध पहले थोड़ा सा डालेंगे, उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर जैसे ही हमें ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें, अब मैंने इसमें पूरा दूध डाल दिया है और पलटे की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसका गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे बिल्कुल डो जैसा बना लेंगे। अब मुझे ये दूध थोड़ा कम लगा तो मैंने इसमें एक कप दूध और डाल दिया है। और दूध बिल्कुल नॉर्मली लिया है, रूम मतलब रूम टेम्परेचर पर जो दूध होता है वही लिया है। और इसमें मैंने पाँच से छः देसी घी डाल दिया है। और इसमें आप जो घर में नॉर्मल चम्मच होती है ना, उसी चम्मच से मैंने पाँच से छः चम्मच इसमें घी डाल दिया है। और जो शुगर थी वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये जो डो है जो जो भी हमने जो बैटर या फिर मिश्रण बनाया है वो अच्छे से पैन ना छोड़ने लगे। अब देखिए ये इस तरह मैं आपको बताती हूँ कि जैसे ही इस तरह पैन छोड़ने लगेगा तो हम इसी इसी स्टेज पे गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये अपने आप बिल्कुल हाथों पे चिपकेगा भी नहीं। अभी भले ही आपको लग रहा है कि हाथों पे चिपकेगा, लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम बिल्कुल नहीं चिपकेगा। अब इसी स्टेज पे हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हम इसमें कोई स्पून से या किसी से भी इस तरह इसके राउंड राउंड करते हुए पेड़े बनाएंगे। आप चाहें तो इसके किसी भी टाइप से शेप दे सकते, लड्डू बना सकते हैं या प्लेट में या ट्रे में जमा के इसकी बर्फ़ी के जैसे भी बना सकते हैं। मैंने इसे इस तरह पेड़े के साइज़ में बनाए हैं। ये रेसिपी या ये मिठाई इतनी टेस्टी बनेगी और बहुत ही जल्दी बन जाएगी, तो इसके लिए आपको मार्केट से मिलावटी मिठाई लाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दिवाली का सीज़न है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अब इस तरह मैंने पूरे पेड़े बना लिए हैं और गार्निशिंग के लिए मैंने इसमें थोड़े ड्राई फ्रूट लगाए हैं। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगा सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, आप नहीं लगा सकते, बिना इसके भी ये टेस्टी लगेगी। लेकिन अगर आप इस तरह लगा के गेस्ट को देंगे तो ये दिखने में भी और खाने में भी थोड़ी अच्छी लगेगी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इस तरह मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट लगा दिया और थोड़े से मैंने इसमें रोज़ पेटल भी लगा दिए। मेरे पास थे तो मैंने लगा दिया, अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं, बिना इसके भी सर्व कर सकते हैं। और इसी तरह हमारी ये रेसिपी पूरी बनके तैयार हो गई है। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं क्योंकि ऐसी ही नई और रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए।